और भी टेक्नावाजी से रेलेटेड वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब के जिए वर्ट्यूल एड़ने को और लेटेस्ट अपडेट एंड नॉटिस्टेशन के लिए बेल आइकन को प्रेश करने को आज के लेसन में हम वर्ट्रेस पे लोगो एड़ करना सीखेंगे इसे प्रीवस लेसन में मैंने आपको फोटोशॉप की मदद से आप लोगो कैसे क्रिएट कर सकते हैं उसके उपर काम चाहता इसके लावा आप काफिसरी वेबसेट भी मैंने बताई थे जिनके तो आप लोग क्रिएट करने के बाद परचीस करना पड़ता है तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप अप खुदी जो हैं तो फोटोशॉप की मदद से लोगो क्रिएट करें और अगर नहीं आता आपको लोगो क्रिएट करना तो आप मैंने फोटोशॉप और खोलोड़ की वीडियो को ज बेस्प्रेस उसमें जो लोगो रगाव है उसको रिप्रेज करना सीचेंगे यहां पर मैं विजर साइट पे क्लिक करता हूँ तो यहां पर देखें तो लोगो यहां पर एड़ जावा है ज्यादा तर जो theme होते हैं किसी भी कोई भी जो theme होते है उसके साथ उसका logo address क्या हुआ तो उस logo को आप replace कर सकते हैं कुछ templates ऐसे होते हैं जिनमें direct आप यहां से जैसे कि base place में click करता हूं तो base place का यहां से direct जो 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 जडिनल में आप logo change कर सकते हैं logo image और कुछ templates ऐसे होते हैं जिनमें logo का यहां पर कहीं पर option नहीं होता तो उसको कैसे replace के जाता है और यहां पर आपके पास option है तो यहां से direct आप upload कर सकते हैं और यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर इसने एक आप पोजू है तो बताया हुआ है कि आपके पास localhost में WordPress में WP contents में और base place में image के अंदर logo पड़ा हुआ है extensions की .png है तो आपने क्या करना है कि अगर आपके पास इस तरह का option नहीं आया हुआ आप अपने logo को replace करेंगे, replace करने के लिए आपने क्या करना है जैसे कि मैंने एक desktop पर आई तो इक logo क्रेट किया है यहां पर यह logo है यहां पर 60 days WordPress training का एक logo में क्रेट किया था इस logo को जो है तो हमने वहां पर add करना है तो इस logo को यह logo PNG है इस logo को आप यहां से copy करने copy, logo को copy करें यहां से और C में जाएं, C में आपके पास है XM, XM में आपके पास है HD docs, यहां पर WordPress, और WordPress में WP contents, इसके अंदर theme है, theme में आपके पास bizpress theme है, और यह तीम है और यह तीम है, और यहां पर image है और image भी यहां पर अपके पास है logo, और यहां पर यह जो logo है, इस logo का, मैं यहां से control रिपेस्ट कर लेता हूँ, और यहां पर कह रहा है कि replace करना चाहरे है आप logo के साथ logo को, तो आप यहां से replace पर click करें, तो logo replace हो चुछे से साथ, अब जब आप यहां पर जाके अपने block को refresh क करेंगे यहां पर, आपके बद दिखें वो logo आपके, अब logo आगा लेकिन logo सही तरह से adjust भी क्या हुआ, दिखें यहां पर इस लोपर आ रहे है, तो यहां से इसकी कैसे setting होती है वो आपको मैं बताऊंगा, तो अब यहां पर जो logo add होगे इसके साथ, अब इसमें एक मसले यह करेंगे, कि लोगो तो हमने add कर लिया, लेकिन यह हमने direct वहां से add करेंगे, अब यहां से अगर आपने add करना तो आप direct यहां से logo image पर क्लिक करेंगे, यहां पर दो option है, custom text, text आप लिखना चाहरे है, उनली तो आप text लिखके आप यहां से इसको save करने, यहां पर जाके आप refresh करके देखिए इसको, only text आजागा यहां पर, wordpress training, logo add करना चाहरे है तो आप यहां पर जाएं और यहां से अपने logo select करें, अब logo upload करने के लिए आप upload करेंगे, जहां भी logo पढ़ा हुए उसको upload कर सकते हैं, जो मैंने normal जिस तरीके से upload किया वह आपको बता चुका हूँ, जैस जो कि मैंने contact us अपनी virtual academy के लिए, यहां भी add की लिए, अब यह अपस logo आगया और इस logo को जब आप यहां पर जाके refresh करेंगे, तो यहां भी आज रहे हो, size बहुत बढ़ा है, तो शाहिद के देख सकते हैं, यहां भी पूरा पूरा लिखा आगया, तो यहां से भी upload कर सकते ह यहां से direct up add कर सकते हैं, तो यहां भी upload पे click करता हूँ, डिक्स्टॉप पर लोगो पड़ा है में उसको, यहां से logo पे click करके add कर लिता हूँ, तो logo PNG format में आपके बनाना है, PNG का फाइदा ही होते है कि इसका background नहीं होता है, जो पीछ्छे वारा background होता है, उस भी adjust हो जाता ह लोगो create करने के बाद आप इसे upload करें और यहां से save कर लें, तो आपके blog में आपके जो wordpress का theme है, वहां पर आपके बाद देखें तो logo पी add करना में आपको सिखा जब logo कैसे add करते हैं, तो आप Photoshop के बाद लोगो create करें, और फिर आप add करें, add करने के बाद इसकी settings है, इस settings से अपने गबराना नहीं है, यह आपको मैं next lesson बताऊंगा कि इसको आपने कैसे change करना है, तो मैंने इसी setting की वज़ए से ही मैंने आपको जब logo हमने create किया था, तो मैंने size ज्यादा रखा था, उससे फिसी लिए रखा था, अगर इसका यह बाहर निकलाता है, अपने area से यह इस जो wordpress आपने street drive में जहां भी आपने अपना wordpress का theme जहां पर रखा है, वहाँ पर image में image को replace करना, logo से logo को replace करना, और दूसरा direct जो है तो logo को upload करना, तो यह था जी आज का lesson, उमीद है यहां तक आपको समझ आया होगा, इंशलन है next lesson में हम कुछ और चीज़ों पर discuss करेंगे, तक आपना बहुत सारा ख्यार लखेगा, अपनी दूआ में याद रखेगा, खुदा हाफिस, उमीद है आज के lesson से आपने बहुत कुछ सीखा होगा, आज क्या question आपको स्क्रीन में नजर आ रहा होगा, इसका answer comment box में ज़रूर type करें, और इसी तरह और भी computer courses सीखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, क्योंकि हमारी चैनल को आपके लाइक की बहुत जरूरत है, और virtual academy को subscribe करना मत पूलें